उना जिला कॉंग्रेस कमेटी ने केंदर की मोधी सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन करते हुए वित्तिय संस्थानों को तबा करने का आरोप लगाया। जिला कॉंगरेस कमीटि अध्यक्सराणर रंचित सिंग की अध्यक्षता में किये गए प्रदर्शन के दारां जिला के कई कॉंग्रेस कारेकर्ता शामिल हुए कॉंग्रेस कारेकरता ने जोरदार नारे बाजी करते हुए स्ट्रेट पैंक आफ इंडिया की उना ब्रांच के समक्ष रोश प्रदर्शन किया कॉंग्रेस का रोप है कि नरेंडर मोदी ने चहेते कारोबारियों को नियमों को ताक पर रखकर सरकारी धन लुटाया है कहा कि केंडर की मोदी सरकार जनता की खून पसीने की कमाई को अपने चहेतों पर लोटा रही है जबकि देश में हालात लगातार बिगरते जा रही है ऐसा है कि एक-एक करके मोदी जो सरकार है वो सारे देश की जो है संपतियां है बेच रही है और अपने चहेतों को रेवडियां बांट रही है जो आप जनता का पैसा है वो मोदी सरकार अपने जो उनके खास चहेते हैं उनको सभी काईदे कनून ताक के उपर रहकर उनको फैदा दे रही है और उसी के तहत मोदी सरकार ने असी हजार करोड रुपया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अपने बहुत ही चहेते अडानी ग्रुप को जो है उसमें इंवेस्ट करวाया जबरदस्थी और ऐसे ही ऐलएशी का बती हजार करोड रुपया मोदी के कहने के उपर मोदी सरकार के कहने के उपर जबरदस्थी जो है LIC का जो पैसा है वो भी अडानी ग्रूप में अनवेस्ट करवाया और आज अडानी ग्रूप जो है वो बेंक कगाली के कगार पर उपर है आप देख रहे हो हार दिन लागबाद पत्ची परसेंट जो है उनके जो शेर है और यह पैसा जो है आम जनता का है और डानी के जो शेर है वो पचास परसेंट से उपर जो है इस बग तक गिर चुके हैं और SBI का पैसा LIC का पैसा जो पैसा किसका है आम जनता का पैसा है हमारा पैसा है आज हम उसका ब्रोद करते हैं और जे ब्रोद जो है आज तो हम स्टेट बैंक अप इंडिया की शाखा के आगे कर रहे हैं और आने बाले समय में जे ब्रोद जो है सरकों के उपर पहुंचेगा और हम इसके लिए चक्के भी जाम करेंगे